सो गाइस जास की वीडियो हम बात करने वाले हैं iqoo Z75Z device के अंदर आप जो है power off problem को solve कर सकते हैं गाइस अगर आप भी अपने power button को long press करते हैं तो वहाँ पर जो आपके power off का dashboard है like that रिजिस start करना, power off करना, call emergency वाला ओफीचर नहीं आता बार बार Google Assistant ओपन हो रहा है तो इस problem को आप बिल्कुल ही आसानी से solve कर सकते हैं चलो हम डेवो करते हैं power off problem को solve कैसे करना है हमें अपने device के अंदर well guys power off problem को solve करने के लिए सबसे पहले open करेंगे अपने phone setting को settings को हमने already open करा हुआ है इस तरह से interface आजाएगा scroll down करके नीचे आना है एक settings आपको इसके अंदर मिलेगी shortcut and accessibility एक बार आप इसको press करेंगे and यहाँ पर multiple options आजाएंगे इसमें settings है press and hold power button एक बार आप इसको press करेंगे यहाँ पर again आपके पास 2 options आएगा press and hold duration है यहाँ पर इसमें एक duration set कर सकते हूँ काफी लंबे time तक आपको hold करके रखना है यह shortly option आजा है वो आप यहाँ arrow से graph की मदद से manage out कर सकते हैं because पहले option को enable करना होगा पहले देखें यहाँ पर समझते क्या है कि आपको again press करना है press and hold power button पर and 2 option आजाएगा अगर आपने by mistakes rings on कर दिया है launch google assistant वाला इसको press कर देंगे अब long press करेंगे तो हमारा यहाँ पर google assistant ही बार-बार open होगा तो आपने बताया दा duration आपको कर सकते हो घटा बढ़ा सकते हो जैसे कि यह है short बहुत ही जल्दी यहाँ पर click करेंगे तो instant ही आपको यह जो आजाएगा google assistant launch हो जाएगा और अगर आप यहाँ पर इस duration को long कर देते हो तो long time पर आजाएगा आप देखो यहाँ पर इसको सही करना है तो उसके लिए इस पर प्रस करेंगे enable the power and emergency menu उसको set करेंगे then long press करेंगे अपने power बटन को अब यहाँ पर off करने का और dashboard आजाएगा जहाँ पर आप emergency कर सकते हैं call किसी को email phone को log कर सकते हैं restart कर सकते हैं phone को और यहाँ पर switchOW भी आसानी से कर पाएंगे I think guys समझोंगे कैसे इसका access करना है और फिर भी कोई confusion होती है इसके recording comment section नीचे है आप में comment करके पोच सकते हैं